राहुल और शीतल बारहवीं कक्षा में पढ़ते थे। राहुल एक अमीर खानदान का लड़का था, जबकि शीतल एक साधारण परिवार की लड़की थी। शीतल राहुल से प्यार करने लगी। राहुल, तुम जानते हो मैं ज़्यादा पैसे वाले घर की लड़की नहीं हूँ। तुम्हारे पापा मम्मी आगे चलकर शादी के लिए मान जाएँगे ना?
शीतल, मैं तुम्हारे साथ थोड़ा सा टाइम निकाल कर यहाँ टाइम स्पेंड करने के लिए आता हूँ और तुम फिर शादी की बातें लेकर शुरू हो जाती हो। अरे यार, मैंने तुम्हें कहा ना कि अभी हम एंजॉय करते हैं, अभी तो हम कॉलेज में एडमिशन लेंगे, उसके बाद पता नहीं कब जाकर ये शादी वादी के बारे में हम सोचेंगे। अभी तो इस पल को एंजॉय करो यार मेरी जान, शादी की बात बाद में करेंगे ना। अच्छा अब सब बातें छोड़ो, जल्दी से मुझे मेरे गाल पर एक किस करो।
राहुल, तुम लड़के हो और मैं लड़की हूँ। मुझे घर में भी जवाब देना होता है। पापा बोल रहे थे कि ट्वेल्थ की पढ़ाई अच्छे से कर लूँ तो अच्छे कॉलेज में एडमिशन करवा देंगे। अगर मैं यहाँ टाइम स्पेंड करती रहूँगी तो पढ़ाई कब करूँगी?
अरे क्यों टेंशन ले रही हो यार? अच्छा थोड़ी देर बैठते हैं ना, फिर चलते हैं।
इसी तरह राहुल और शीतल आपस में समय बिता रहे थे। शीतल के पड़ोस में रहने वाला अमर भी शीतल की ही क्लास में पढ़ता था। वो शीतल को कई बार समझाता था कि वो राहुल से ज़्यादा दोस्ती ना रखे, पर शीतल उसकी बात को नहीं मानती थी।
शीतल, तुम जानती नहीं हो, राहुल अच्छा लड़का नहीं है, वो सिर्फ़ तुम्हारा फ़ायदा उठा रहा है, वो तुम्हें प्यार व्यार कुछ नहीं करता। तुम मेरी बात को समझो, राहुल का साथ छोड़ दो।
देखो अमर, तुम मेरे अच्छे दोस्त हो, पर इसका मतलब ये नहीं कि तुम मेरी पर्सनल लाइफ में दखलंदाजी करो। मैं जानती हूँ कि राहुल मुझे बहुत प्यार करता है और वो मेरा साथ कभी नहीं छोड़ेगा। उसने मुझे पहले ही कह दिया है कि वो आगे आने वाले टाइम में मेरे से शादी ज़रूर करेगा। और हाँ तुम्हारी जानकारी के लिए मैं तुम्हें बता दूँ कि मैं कल, यानी कि करवा चौथ पर अपने होने वाले पति राहुल के लिए व्रत भी रखने वाली हूँ, समझे? और हाँ ध्यान रहे, इस बारे में स्कूल में किसी को भी पता न चले। अगले दिन शीतल अपने घर वालों और स्कूल वालों से चोरी छुपे सारा दिन भूखी प्यासी रहकर करवा चौथ का व्रत रखती है। स्कूल में वो पेट दर्द का बहाना बनाकर अपना लंच अपनी सहेली को दे देती है और फिर जाकर राहुल से कहती है, राहुल, मैंने आज तुम्हारे लिए करवा चौथ का व्रत रखा है और मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे अपने हाथों से पानी पिलाकर मेरा व्रत खोलो।
ओफो, ये लड़कियाँ भी ना, न जाने कौन कौन से ड्रामे करती हैं। ओ डार्लिंग शीतल, तुम सुबह से मेरे लिए भूखी प्यासी हो, डोंट वरी, मैं शाम को तुम्हें पानी पिलाने ज़रूर आऊँगा।
शाम को राहुल शीतल के घर के पीछे आता है, जहाँ वो एक पेड़ के पीछे छुप जाता है। शीतल भी बहाना बनाकर घर से बाहर आती है और फिर वो अपने नेट के दुपट्टे से पहले चाँद को और फिर राहुल को देखती है। फिर राहुल उसे अपने हाथ से पानी पिलाता है, साथ ही चॉकलेट खिलाता है।
अच्छा अब व्रत खुल गया हो तो अब जल्दी से मुझे पति वाला धर्म भी निभाने दो।
क्या मतलब?
अरे बाबा, किस तो करने दो।
ये कहकर राहुल शीतल को किस करता है और फिर वहाँ से चला जाता है। शीतल और राहुल की नजदीकियाँ बढ़ती जा रही थी। उनके एग्ज़ाम नज़दीक थे, पर शीतल बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं कर रही थी। राहुल उसे आए दिन कहीं ना कहीं घुमाने ले जाता था। इससे शीतल की पढ़ाई पर बहुत असर हो रहा था। एक दिन शीतल, तुम क्लास में टॉप करने वाली लड़की हो और तुम्हारे टेस्ट में इतने कम मार्क्स आए हैं। आजकल तुम्हारा ध्यान कहाँ रहता है? मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। शीतल, अब तुम्हारे फाइनल एग्ज़ाम आने वाले हैं, तुम्हें उन पर ध्यान देना चाहिए। सॉरी मैम, मैं ध्यान रखूँगी कि आगे से ऐसी गलती ना हो। मैं खूब मन लगाकर पढ़ाई करूँगी। शीतल उस दिन तो अपनी टीचर को ये कहकर बच गई, पर शाम के समय राहुल ने फिर से उसे घूमने चलने के लिए कहा।
क्या यार शीतल, मैंने तुम्हारे लिए इतना बड़ा प्लान किया है और तुम एकदम से मना कर रही हो। मेरा मूड खराब हो जाएगा। मैं कुछ नहीं सुनने वाला। आज तो तुम्हें मेरे साथ चलना ही होगा, वरना मैं तुमसे कभी बात नहीं करूँगा। एक काम करता हूँ, मैं प्रिंसी को ले जाता हूँ। प्रिंसी बहुत दिनों से मुझे कहीं घुमाने के लिए कह रही है।
एक सेकेंड, कोई प्रिंसी तुम्हारे साथ घूमने नहीं जाएगी। तुम्हारी बाइक पर बैठने का हक सिर्फ़ मेरा है और किसी का नहीं। तुम रुको, मैं अपना बैग लेकर आती हूँ।
अरे शीतल, एक्स्ट्रा क्लास का टाइम हो रहा है। तुम कहाँ जा रही हो?
अमर, प्लीज़, आज संभाल लो ना। तुम तो मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। प्लीज़ मैम को मेरे लिए कोई बहाना कर देना। मैं राहुल के साथ घूमने जा रही हूँ। अगर मैं नहीं गई ना तो वो नाराज़ हो जाएगा।
ओह अच्छा ठीक है, जाओ। आ, मैं संभाल लूँगा, पर टाइम से घर पहुँचना।
शीतल राहुल के साथ घूमने चली जाती है। राहुल शीतल को एक होटल में ले जाता है। राहुल पर विश्वास करके वो अपने आप को राहुल को सौंप देती है। नादानी में राहुल और शीतल दोनों बहक जाते हैं। पर उस दिन के बाद राहुल का नेचर बदल जाता है। शीतल जब भी उससे बातें करने की कोशिश करती, राहुल उससे दूर होने की कोशिश करता। कुछ दिनों बाद शीतल को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट हो गई है और वो माँ बनने वाली है। राहुल, मैं बहुत परेशान हूँ। मैं कब से तुमसे मिलने की कोशिश कर रही थी, पर तुम हो कि मुझसे बात ही नहीं करते हो। राहुल, मैं प्रेग्नेंट हूँ, मैं माँ बनने वाली हूँ, मुझे बहुत घबराहट हो रही है। मुझे लगता है हमें अपने अपने घर वालों को इस बारे में बता देना चाहिए ताकि हमारी शादी हो सके।
कैसी बातें कर रही हो शीतल? मैं भी खुद बच्चा हूँ। मैं एक बच्चे का बोझ कैसे संभाल सकता हूँ? मेरी मानो तो ये बच्चा गिरा दो। अरे वो तो मज़े मज़े में हो गया। क्या करोगे इस बच्चे को रखकर? मेरे साथ चलो, मैं भी तुम्हारा अबॉर्शन करवा देता हूँ।
राहुल की बात सुनकर शीतल उसे ज़ोर से चाटा लगाती है। तुम्हें शर्म आनी चाहिए राहुल। मुझे तो लगा कि हमारे प्यार की निशानी को तुम दुनिया के सामने स्वीकार करोगे, पर नहीं, तुम तो कायर हो।
अरे तो जैसी पता नहीं कितनी मेरे आगे पीछे घूमती है। तू खुद आई थी मेरे पास चलकर, मैं नहीं आया था। तू सिर्फ़ मेरे पैसे पे मरती थी, इसीलिए तू मेरे आगे पीछे घूमती थी। मुझे क्या पता था कि तू गोंद की तरह मेरे से चिपकने की कोशिश करेगी। एक बात कान खोलकर सुन ले, मेरा अब तुझसे कोई वास्ता नहीं है। और हाँ ज़्यादा चू चपड़ की तो सबके सामने बदनाम कर दूँगा। अरे कैसे बताएगी? कोई सबूत है कि ये बच्चा मेरा है?
राहुल शीतल के मुँह पर उसकी बुरी वाली बेइज्जती करके चला जाता है। शीतल बहुत रोती है। उन दोनों की ये सारी बातें अमर सुन लेता है और वो शीतल के पास जाता है। अमर, तुमने ठीक कहा था, राहुल अच्छा लड़का नहीं है। उसने मुझे
बस शीतल, मैं सारी बातें सुन चुका हूँ। मैं चाहूँ तो अभी राहुल को सबक सिखा सकता हूँ, पर मुझे तुम्हारी चिंता है, मुझे तुम्हारी इज़्ज़त की परवाह है। मैं जानता हूँ राहुल कितना गिर सकता है। तुम घबराओ नहीं शीतल, मैं इस बच्चे को अपना नाम दूँगा। मैं तुमसे शादी करूँगा। हम कल ही स्कूल में शादी करेंगे।
पर अमर, तुम तो सब कुछ जानते हो, फिर भी मेरे लिए।
शीतल, मैंने तुम्हें हमेशा से ही सच्चा प्यार किया है। मैं तुम पर और इस बच्चे पर कोई आँच नहीं आने दूँगा।
अगले दिन अमर और शीतल अपने कुछ दोस्तों के सामने स्कूल के कमरे में एक दूसरे को जयमाला पहनाते हैं और अमर शीतल की मांग में सिंदूर भर देता है। शीतल की आँखों में आँसू थे। वो अमर से गले लगकर बहुत रोती है। मुझे माफ़ कर दो अमर, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। तुमने जो आज मेरे लिए किया है वो कोई भी नहीं करता। उसके लिए बहुत बड़ा दिल चाहिए जो सिर्फ़ तुम्हारे पास है। Thank you Amar, thank you so much.
चुप हो जाओ शीतल। देखो, अब तुम्हारी सारी परेशानियाँ मेरी परेशानियाँ हैं। तुम्हारी ज़िंदगी के सारे दुख मुझे दे दो। मैं तुम्हें सारी खुशियाँ देना चाहता हूँ।
अमर और शीतल अभी बात कर ही रहे थे कि तभी उनकी टीचर वहाँ जाती है और वो गुस्से में अमर और शीतल को प्रिंसिपल के ऑफ़िस लेकर जाती है। वहीं शीतल के पापा को बुलाया जाता है। शीतल को अपने पापा के साथ घर भेज दिया जाता है। वहीं शीतल के पापा ने अमर को बुलाया और उसे जोरदार चांटा लगाया।
देखा कल्याणी, तुम्हारी बेटी स्कूल में ये गुल खिलाती है। इस लड़के के साथ शादी की है। मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा।
सुनिए, मारिए मत, अब ये आपकी बेटी का पति है। पापा, अमर को मत मारो, अमर की इसमें कोई गलती नहीं है। मैं आपको सब सच बताती हूँ, प्लीज़ पापा अमर को मत मारो। शीतल अपने माता पिता को सारी सच्चाई बताती है कि सारी गलती उसी की थी। अमर ने अपनी दोस्त का साथ देकर उसकी इज़्ज़त बदनाम होने से बचाई है। उसके होने वाले बच्चे को अपना नाम दिया है। शीतल के पिता अमर को गले से लगा लेते हैं।
अमर बेटा, मैं तुम्हारा कैसे शुक्रिया अदा करूँ? उस राहुल को तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा।
तभी राहुल के पिता उसे लेकर वहाँ आ जाते हैं।
शीतल, मैंने मम्मी पापा को सब सच बता दिया है। मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। मैं तुम्हें और हमारे बच्चे को स्वीकार करता हूँ। शीतल, मुझे माफ़ कर दो।
तुमने आने में बहुत देर कर दी राहुल। अब मैं अमर की पत्नी हूँ और ये बच्चा भी अमर और मेरा है। तुम यहाँ से जा सकते हो।
जीती रहो बेटी। मैं जानता हूँ मेरे बेटे राहुल ने तुम्हें खोकर दुनिया की सबसे बड़ी गलती की है। खुश रहो बेटी।
राहुल वहाँ से शर्मिंदा होकर अपने पिता के साथ वापस लौट जाता है। अमर शीतल के प्रति अपनी सारी जिम्मेदारियाँ निभाता है और वक्त के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाता है। दोनों एक दूसरे का साथ पाकर बहुत खुश थे। दोनों एक साथ अपनी पढ़ाई भी पूरी करते हैं। शीतल अपने बच्चे को भी संभालती है। कुछ सालों बाद अमर की अच्छी नौकरी लग जाती है और वो अपनी पत्नी और बच्चे की ज़िम्मेदारी बहुत अच्छे से संभालने लगता है। शीतल भी अपनी छोटी सी दुनिया में अपने पति और बच्चे के साथ बहुत खुश थी।
चंदनपुर गाँव के स्कूल में पहली टीचर के बदले एक नई टीचर आई थी। सब बच्चे अपनी पहली टीचर अनीता को बहुत पसंद करते थे। अनीता का स्वभाव भी उन बच्चों के साथ बहुत अच्छा था, पर अपनी कुछ फैमिली प्रॉब्लम्स के कारण अनीता को वापस अपने शहर जाना पड़ा। नई टीचर का पहला दिन था। बच्चे लाइन लगाकर खड़े थे। हाँ तो मेरा नाम है मंजुलिका। क्या नाम है मेरा? सभी बच्चे मंजुलिका का नाम दोहराते हैं। उनमें से एक बच्ची निशा नाम ठीक से नहीं ले पा रही थी। ए इधर आ लड़की, क्या नाम बुलाया तूने मेरा? मंजुलिका। निशा के ऐसा कहते ही सारे बच्चे ज़ोर से हंस पड़े। ये देखकर मंजुलिका का पारा हाई हो गया। उसने हाथ पे पकड़ी डंडी ज़ोर से निशा के हाथ पर मारी। निशा चिल्ला पड़ी और हँसते हुए बच्चे सहम गए। बड़ी हँसी आ रही थी ना? तुम सबको अभी बताती हूँ मैं। मंजुलिका सबको डंडे से बहुत पीटती है। बच्चों का रो रो कर बुरा हाल था। अगर किसी ने भी अपने घर जाकर ये कहा कि आज स्कूल में तुम सबकी पिटाई हुई है तो फिर मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, समझे? मंजुलिका की गुस्से से भरी लाल आँखों से बच्चे इतने सहम गए कि उनमें से कुछ बच्चों का तो बाथरूम ही निकल गया। गरीब मासूम बच्चे मंजुलिका से डर गए थे। घर जाकर किसी भी बच्चे ने स्कूल में पिटाई की बात अपने घर वालों को नहीं बताई। कान खोलकर सुन लो तुम सब, कल दस दस रुपए स्कूल लेकर आना। अगर जो नहीं लाया फिर उसकी क्या हालत होगी ये उसी समय पता चल जाएगा। चोरी करके लाओ या फिर छीन कर लाओ या मांग कर, पर मुझे कल पैसे चाहिए। बेचारे गरीब बच्चे जिनके माता पिता मजदूरी करते थे, किसी न किसी तरह रुपए लेकर स्कूल पहुँचते हैं, पर निशा बहुत ही गरीब बच्ची थी, उसके पिता नहीं थे और उसकी माँ मेहनत मजदूरी करती थी। माँ बीमार थी इसलिए निशा पैसे नहीं मांग पाई और बिना पैसों के स्कूल पहुँची। कहाँ है तेरे पैसे? तुझे बोला था ना कि आज पैसे लेकर आने हैं, तो क्यों नहीं लाई? टीचर, मेरी माँ की तबीयत ठीक नहीं है, घर में पैसे नहीं थे, माँ मजदूरी पर नहीं गई। मैंने माँ को बोला था, पर माँ ने कहा कि वो आज नहीं दे सकती, एक दो दिन बाद दे देंगी। मैं आपको एक दो दिन तक दे दूँगी टीचर जी। चल फिर ठीक है, जब तक तू मुझे पैसे लाकर नहीं देती तू पूरा दिन धूप में खड़ी रहेगी। जा वहाँ धूप में जाकर खड़ी हो जा।
मैडम जी, छोटी बच्ची है, माफ़ कर दो ना, बेचारी गरीब है।
तुझे बड़ा तरस आ रहा है, करूँ तेरे खिलाफ रिपोर्ट? अभी तेरे को स्कूल से निकाल देंगे। बोल दूँगी तेरा काम ठीक नहीं है, तू स्कूल के बच्चों पर अत्याचार करता है। बोल चौधरी साहब को जाकर बोल दूँ, क्योंकि तू ठहरा अनपढ़, तेरी बात तो कोई नहीं मानेगा, पर मैं तो पढ़ी लिखी हूँ, मेरी बात यहाँ पर सब सच मानेंगे। चल जा अब मेरे लिए गरम गरम चाय लेकर आ। बेचारा गरीब चपरासी भी उस अत्याचारी टीचर मंजुलिका के खिलाफ कुछ नहीं कर सकता था। चपरासी दीनू जानता था कि मंजुलिका बहुत चालाक है, वो उसके ऊपर कोई भी गलत इल्जाम लगा सकती है, इसलिए वो चुप हो जाता है और बच्चों पर हो रहे अत्याचार सहन करता रहता है। निशा धूप में खड़ी रही। गर्मी का मौसम था। निशा की तबीयत बहुत खराब हो गई। उसे तेज बुखार चढ़ गया और वो स्कूल नहीं गई।
ये बुखार की गोली समय समय पर देनी है। गर्मी का बुखार है। समय समय पर पानी पिलाना है। बच्ची को प्यासा नहीं रहने देना है। ठीक है? और कोई चिंता की बात नहीं है। गुड़िया रानी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी।
ठीक है वैद्य जी। दो तीन दिन बाद जब निशा की तबीयत में सुधार आता है तो वो स्कूल पहुँचती है। दस रुपए उसके हाथ में ही थे क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो पैसे नहीं ले गई तो टीचर उसको बहुत मारेगी और सजा देगी।
मंजुलिका जी, ये घड़ों का इंतज़ाम मैंने कर दिया है। यहाँ पर ये दो बड़े घड़े पानी के लिए रखवा दिए हैं। दीनू, इसमें ठंडा पानी भर दो, ताकि मंजुलिका जी को गर्मी में पढ़ाने में कोई दिक्कत ना आए। सामने घड़ा बच्चों के लिए भी रख दो। स्कूल में बच्चों को भी तो गर्मी और प्यास लगती है।
शुक्रिया चौधरी साहब, गर्मी में सच में बहुत प्यास लगती थी। बार बार कुएँ से पानी मंगवाना पड़ता था और फिर बच्चे भी छोटे हैं, उन्हें भी बहुत प्यास लगती है। आपने ये ठीक किया।
और कोई काम हो तो आप दीनू के हाथ कहलवा दीजिएगा। आखिर आप हमारे गाँव के गरीब बच्चों को स्कूल में पढ़ा रही हैं। हमारे गाँव के लिए इतना कर रही हैं तो हमारा भी कुछ फ़र्ज़ बनता है। आपको हमारे गाँव के गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए भेजा गया है। ये बहुत बड़ी बात है। पर गाँव का चौधरी होने के कारण मेरा भी तो फ़र्ज़ बनता है।
चौधरी साहब के जाने के बाद मंजुलिका फिर से अपने रूम में आ जाती है। टीचर जी, ये आपने जो पैसे मंगाए थे वो लाई हूँ। ठीक है, कहाँ गायब थी तू? दो तीन दिन से आई क्यों नहीं स्कूल? टीचर जी, मुझे बुखार हो गया था, इसलिए नहीं आई थी। चलो जल्दी से सारे बच्चे स्कूल की सफ़ाई करो। कितना गंदा हो रहा है यहाँ, एक भी कूड़ा नज़र नहीं आना चाहिए। चलो सब किताबें अपने बस्ते में रखो और स्कूल की सफ़ाई के लिए शुरू हो जाओ। छोटे छोटे मासूम बच्चे हाथों में झाड़ू पोछा लिए पूरे स्कूल को साफ़ करने लगते हैं। जिन हाथों में किताबें होनी चाहिए उन हाथों में झाड़ू पोछा था और ये सब अत्याचारी टीचर मंजुलिका के कारण था। मंजुलिका आराम से अपनी कुर्सी पर बैठी फल फ्रूट खा रही थी और बच्चे साफ़ सफ़ाई कर रहे थे। कुछ भी कहो, चौधरी साहब के भेजे हुए आम और तरबूज हैं बड़े मीठे। ओ, अरे मेरी चप्पल फिर टूट गई। इधर आओ तुम सब। तुम सब में से मोची किसका बाप है?
टीचर जी, मेरे बापू जूते पालिश करते हैं।
अच्छा ये तो बहुत बढ़िया बात है। ये हुई ना अच्छे बच्चों वाली बात। चल, अब ये मेरी चप्पल आज घर ले जाना और अपने बापू से जुड़वा लाना। हाथ आगे कर, तू भी क्या याद रखेगा कि टीचर ने तुझे तरबूज खाने के लिए दिया है। ले, पकड़ टुकड़ा।
टीचर, ये आपके मुँह का जूठा है, मुझे नहीं खाना।
क्या कहा? नहीं खाना? झूठा खिला रही हूँ। अरे तुझ जैसे भिखारी गरीब के बच्चे को एक तो मैं दे रही हूँ, ऊपर से मुझे नखरे दिखा रहा है। अब तू पिटेगा, इतना पिटेगा कि तू हमेशा याद रखेगा। मंजुलिका ने डंडी उठाई और ज़ोर ज़ोर से बच्चे को पीटना शुरू कर दिया। बच्चा रोता रहा, चिल्लाता रहा, पर मंजुलिका ने उसकी दर्द भरी चीख नहीं सुनी। बच्चा दर्द से करा रहा था।
गलती हो गई, छोड़ दो टीचर जी, माफ़ कर दो।
किसी तरह चपरासी दीनू उस बच्चे को मंजुलिका से छुड़वा लेता है, पर दीनू बहुत परेशान हो चुका था। मंजुलिका ने हद पार कर दी थी। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो किस तरह से मंजुलिका की सच्चाई चौधरी और गाँव के सब लोगों को बताए। बच्चे भी बहुत डरे हुए थे।
और फिर एक सुबह, अरे आज दूसरे घड़े में तो पानी ही नहीं है, बहुत प्यास लग रही है। हम्म वो दूसरे घड़े में देखते हैं, शायद उसमें पानी होगा। दोनों बच्चियाँ दूसरे घड़े से पानी लेने के लिए जाने लगती हैं, पर जैसे ही निशा घड़े को हाथ लगाने लगती है, अचानक से मंजुलिका वहाँ आ जाती है और निशा का गला दबा देती है। टीचर जी छोड़ो मेरा गला, आ दुख रहा है, मेरा दम घुट रहा है। मेरे से बिना पूछे गरीब भिखारन अछूत घड़े को हाथ लगाती है, आज तेरी खैर नहीं। तभी दीनू के साथ गाँव के चौधरी साहब और बाकी गाँव वाले भी आ जाते हैं, जिनमें निशा की माँ भी होती है।
छोड़ उस लड़की को, छोड़ उसे।
चौधरी साहब, अब आप, अरे मैं तो तभी निशा की माँ मंजुलिका को जोरदार थप्पड़ लगाती है। निशा अपनी माँ से लिपट कर रोने लगती है। माँ माँ ये टीचर बहुत गंदी है, हमें बहुत मारती है माँ। मेरी बच्ची,
ललन, इंस्पेक्टर साहब को फ़ोन मिला। इस टीचर को कड़ी से कड़ी सजा होगी।
माफ़ कर दीजिए चौधरी साहब, आइंदा ऐसा नहीं करूँगी।
चौधरी साहब, कब से सोच रहा था कि इस अत्याचारी टीचर की शिकायत करूँ। पता नहीं भगवान ने मुझे कहाँ से हिम्मत दे दी और मैंने आपको कल रात सब कुछ सच सच बता दिया। आपकी आँखों के सामने गुनाहगार है चौधरी साहब। इन गरीब मासूम बच्चों पर बहुत अत्याचार हुआ है।
कहते कहते दीनू रो पड़ता है। आज उसने हिम्मत की और गाँव के गरीब बच्चों को एक अत्याचारी टीचर से मुक्ति दिला दी। मंजुलिका को सजा हो जाती है और उसके सारे सर्टिफिकेट छीन लिए जाते हैं। उसके क्रूर और अत्याचारी स्वभाव के कारण आज उससे एक टीचर का पद छिन जाता है। सबके आग्रह करने पर फिर से बच्चों की प्रिय टीचर अनीता को वापस बुला लिया जाता है। अनीता भी जब बच्चों के साथ हुए अत्याचार के बारे में सुनती है तो उसकी भी आँखें भर आती हैं। मासूम बच्चे बहुत खुश थे क्योंकि उन्हें अपनी प्यारी टीचर फिर से मिल गई थी।